हेलो फ्रेंड्स, मैं तृप्ति आपको आज बता रही हूँ कैसे आप अपनी वेबसाइट का एनालिसिस कर सकते हैं। आप चेक कर सकते हैं आपकी वेबसाइट की परफॉर्मेंस क्या है। लोड टाइम आप कम कर सकते हैं। आप अपने वेबसाइट के एरर जो है चेक कर सकते हैं, कितने एरर हैं, कितने फेल्ड चेक हैं, कितने पास चेक हैं और वार्निंग्स कितनी हैं और आपका seo स्कोर कितना है। ये वेबसाइट है मेरी W W dot seat my farm dot com. इसका 71% जो है seo स्कोर है एंड आपका ये मेरी वेबसाइट का परफॉर्मेंस है। अगर आपको इसी तरह आप अपने ये जो एक साइट है seo site checkup, ये एक साइट है woorank की तरह जिससे आप जो है सारी चीज़ें आप अपना बैकलिंक कि आप बैकलिंक कितना है आपकी वेबसाइट के लिए, अदर्स ब्रोकन लिंक तो नहीं है, आपकी सीएसएस फाइल का क्या स्टेटस है, सब कुछ आप जो है इसमें चेक कर सकते हैं। आपको बस क्या करना है, सबसे पहले आपको साइन अप करना है। साइन अप करने के बाद कुछ अदर ऑप्शन भी आपको मिलेंगे जिसके थ्रू आप जो है अपनी वेबसाइट का एनालिसिस कर सकते हैं। एंड आप उसके बाद आप जो है सबसे जो बेस्ट ऑप्शन आता है woorank. woorank आपको सबसे बेहतरीन जो है ऑप्शन देती है seo चेक में, आप जो है उसके थ्रू इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। आप चेक करते हैं woorank कैसे सपोर्ट करते हैं। woorank के थ्रू आप जो है अपनी वेबसाइट को ओपन करेंगे, देन आप एक एक्सटेंशन आता है गूगल में, आप गूगल एक्सटेंशन जो है आप यहाँ पे टाइप करेंगे woorank. जैसे मैंने यहाँ पे टाइप किया है, बाय डिफॉल्ट कलर टाइप हुआ है ये आ, आपका just minute extension woorank extension. तो आप जो है इस woorank एक्सटेंशन को अपने जो है यहाँ पे जो है ऐड कर सकते हैं इसको ब्राउज़र में। और ऐड करने के बाद मेरा ऑलरेडी एडेड है तो ये एडेड टू क्रोम शो कर रहा है, आप ऐड कर सकते हैं। और आप अपनी वेबसाइट ओपन करेंगे उसके बाद इसको जस्ट आपको क्लिक करना है, साइन अप कर लीजिए अपना गूगल जीमेल के अकाउंट के थ्रू। आपका जो seo स्कोर है वो आपको जो है और सभी साइट से जो है ये अच्छा आपको बताता है, उसके थ्रू आप इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं आप, आपको मैं पूरा यहाँ पे बता देती हूँ। आपका इसमें क्या है आपका वो जस्ट मिनट, ये साइन अप करने के लिए बोल रहा है, एक मिनट आप चेक करते हैं। यहाँ पे जो है इसने जो हमारा स्टेटस है seo का, इसने पास दिखाया है कि इस seo का जो लेवल है वो पास है। और आपका यहाँ पे यहाँ पे दिखाया है पास है तो ग्रीन कलर में आएगा आपका, और आपका जो है कुछ मीडियम है अगर तो आपका ये ऑरेंज कलर शो करेगा, रेड है तो एरर है आपका, आपको इम्प्रूव करना है। देन चलते हैं हम नीचे, आप शो करते हैं टाइटल टैग, यानी कि टाइटल जो है आपका उसकी जो लेंथ है वो ठीक है, तभी ये जो है ग्रीन कलर में आ रहा है। उसके बाद आपका मेटा डिस्क्रिप्शन और हेडिंग, यानी कि ये एवरेज एवरेज है आपका, इम्प्रूवमेंट कर भी सकते हैं आप अगर आप इसमें चाहते हैं, अदरवाइज ये ओके है। एंड यहाँ पे आपका कीवर्ड क्लाउड, यानी कि इसमें ये आपका आ जाता है कीवर्ड एंड कीवर्ड कंसिस्टेंसी, आपका कौन-कौन से कीवर्ड लिए गए हैं, कंसिस्टेंसी कितनी है, कितनी बार आप यूज कर रहे हैं उसको, तो आपका प्रॉपर वहाँ पे ये शो होगा। Alt attribute, like alt attribute ये क्या होता है, ये क्रॉलर्स होते हैं जो वो हमारा इमेज और वायर फ्रेम और कोई भी जो आपके जैसे कोई भी इमेज हो गया, अगर हम ऑल्ट टेक्स्ट नहीं यूज करते हैं तो जो क्रॉलर्स होते हैं, स्पाइडर्स होते हैं, वो एक एल्गोरिथम है। गूगल ने क्या है आपका सॉफ्टवेयर डेवलप किया है, एल्गोरिथम है जो कि उनको इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड है, वो इमेज को जो है फैच नहीं करते हैं। तो अगर आप ऑल्ट टेक्स्ट उसमें यूज करते हैं तो इमेज ऑलरेडी इमेज जो है वो फैच हो जाती है, उसको जो है रीड कर लेता है क्रॉलर्स और अपने जो डेटाबेस है उसमें सेव कर लेता है। कैसे करेगा, अगर जैसे मैंने एक पोस्ट लिखा है उसमें एक इमेज है, तो गूगल क्रॉलर्स जो होते हैं टेक्स्ट को रीड करते हैं, इमेज को नहीं करते। पर वो अगर इमेज में ऑल्ट टेक्स्ट भी होगा तो वो ऑब्वियसली उसको जो है रन जो है आपका ये क्रॉल करेगा। तो देन आप नीचे आ जाते हैं तो डिस्क आपका पे, पेज लिंक, इसमें आपका जो है लिंक क्या है, एक्सटर्नल लिंक कितने हैं, इंटरनल लिंक कितने हैं, तो आपका ये शो होगा कि आपकी वेबसाइट में टोटल जो है 15 लिंक है। इसमें आपका सभी लिंक होंगे, ब्रोकन लिंक होंगे, आपका इंटरनल और एक्सटर्नल। हमारे जो आपकी seo पर्पस से हमारे उसमें कोई भी ब्रोकन लिंक नहीं होना चाहिए, उसको आप रिजोल्व करिए, क्या प्रॉब्लम आ रही है वो चेक करिए। ब्रोकन लिंक एक भी नहीं होना चाहिए। इंटरनल लिंकिंग जो है आपकी इंटरनल लिंकिंग होनी चाहिए। इंटरनल लिंकिंग अच्छी होती है तो देन हमारी बाउंस रेट कम होती है, और बाउंस रेट जितनी कम होगी उतना हमारे उसके लिए बेटर होगा, क्योंकि जो गूगल की जो आपकी ये एल्गोरिथम है और आपका अपडेट्स हैं तो उनके थ्रू बैक हमारा जो है आपका ये जो है आपका ब्रोकन लिंक नहीं होने चाहिए और इंटरनल लिंक ही अच्छी होनी चाहिए।
और आपका ये चेक कर लेते हैं ब्रोकन लिंक्स, इसमें एक भी ब्रोकन लिंक नहीं है तो ये बेटर है, ये अच्छा है, पर यहाँ पे डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट ये रिजॉल्व नहीं है, कैनोनिकल एरर आपके उसमें नहीं होना चाहिए, आपका रीडायरेक्शन प्रॉपर होना चाहिए, डुप्लीकेसी नहीं होनी चाहिए कंटेंट की, आपका robot dot T X T file ये इसलिए हम यूज़ करते हैं कि क्रॉलर्स जो हैं क्रॉल करें अपनी वेबसाइट को, साइट साइट मैप होना चाहिए आपके उसमें। और आपका डोमेन का रजिस्ट्रेशन यहाँ पे दिखा रहा है क्रिएटेड फोर मंथ्स अगो, ये फोर मंथ्स बिफोर जो है परचेज हुआ था और एक्सपायरी एट मंथ्स पे एक्सपायरी हो जाएगा। तो अगर आपका डोमेन टू इयर्स इयर्स के लिए रखते हैं तो वो भी बेटर ऑप्शन होता है आपका। यहाँ पे दिखा रहा है कि we have not found a blog on this site, but यहाँ पे ब्लॉग्स हैं बाय डिफ़ॉल्ट हो सकता है इसे रिजॉल्व करना है। अगर ऐसा कुछ एरर दिखा रहा है तो आप चेक कर लेती हूँ मैं। और मोबाइल फ्रेंडली है नहीं है, मोबाइल फ्रेंडली है। अगर आप साइन अप करके कुछ चेक करते हैं तो कुछ और थोड़े बहुत ऑप्शन जो हैं वो चेंज हो जाते हैं आपके। मोबाइल जो है व्यू पोर्ट है, मोबाइल स्पीड थोड़ा स्लो है, इसमें वर्क करना होता है प्रॉपरली। इमेज जो है ऑप्टिमाइज होनी चाहिए। ऑप्टिमाइज आप कोई भी इमेज है उसको प्रॉपर्टी में जाके करेंगे, डिटेल्स में जाइएगा, जो टाइटल है उसको टाइटल चेंज करिएगा, आपका उसमें टैग टैग में जो है टैग करिएगा, कमेंट्स में जो है उस इमेज के बारे में आप डिफाइन करिएगा, देन उसको जो है वेब पेज के अकॉर्डिंग जो है उसको ऑप्टिमाइज कर। तो ये आपको करने हैं। और आपका कस्टम फोर पे फोर जीरो फोर पेज ये भी आपका रिजॉल्व होना चाहिए एंड लोड टाइम आपका कम होना चाहिए। लैंग्वेज आपका बाय डिफ़ॉल्ट इंग्लिश यूज़ करते हैं और आपका यही आप इसमें आपको पूरे चेक दिखाएंगे कि क्या-क्या चीज़ें आपकी प्रॉब्लम है, आप जो है चेक कर सकते हैं। बैकलिंक कितना है, बैकलिंक होना चाहिए और आपका ये बैकलिंक स्कोर, क्योंकि न्यू साइट है तो बैकलिंक जनरेट होने में काफ़ी टाइम लग जाता है, पर आप बैकलिंक जो है जनरेट कर सकते हैं ऑफ पेज ऑप्टिमाइजेशन के थ्रू, ब्लॉग सबमिशन साइट के थ्रू आप सोशल बुक मार्किंग कर सकते हैं, जिसके थ्रू भी आप बैकलिंक जो है जनरेट कर सकते हैं। बैकलिंक क्या होता है, आप कोई भी जो अदर साइट है, आप सेम कंटेंट जो साइट है आपकी, वहाँ पे आप जो है आपकी साइट का जो लिंक पेस्ट होता है, लिंक होता है, तो वो आपके लिए इनकमिंग लिंक जो होता है वो आपका बैकलिंक होता है। और उसके बाद जो है आपका सोशल मीडिया जो है इंगेजमेंट अच्छा होना चाहिए, यहाँ पे ओके ओके है। तो ये सब जो है फेसबुक पेज कैसा आपका काम कर रहा है वो सब दिखाएगा, कितना एंगेजमेंट है क्या है। तो woorank जो है काफ़ी अच्छी इंफॉर्मेशन आपको दे देता है। और आपका ये भी बेटर seo चेकअप जो है आपको ये भी काफ़ी अच्छी जो है इन्फो दे देता है। तो आप जो है इसके थ्रू भी आपका यहाँ पे जो है थर्टी वन जैन तक आपका सिक्सटीन मेरा सिक्सटी नाइन स्कोर दिखा रहा है। तो इसी के थ्रू ये दो साइट हैं जिनके थ्रू आप जो है seo इम्प्रूव कर सकते हैं, seo परफॉर्मेंस जो है आपकी अच्छी हो सकती है। मैं आपको इसका डैशबोर्ड भी जो है ओपन करके दिखा देती हूँ। अगर ये पसंद आए आपको तो प्लीज़ लाइक करिए एंड शेयर करिए। मैं चेक कर लेती हूँ, ये ओपन हो रहा है। आप इसको साइन अप करेंगे, साइन अप करने के बाद इसमें भी कुछ अलग ही ऑप्शन आते हैं। तो ये यहाँ पे जो है 69 जो है रूल्स यहाँ पे स्कोर बता रहा था। ऐसे ही आप अपनी वेबसाइट का चेक कर सकते हैं। Thank you friend watching again my videos and thanks.